नमस्कार, PP News Line के प्राइम टाइम में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। एजियन सागर में शुक्रवार को आया जोरदार भूकंप। हंदवाड़ा पुलिस ने एक जॉइंट ऑपरेशन में पकड़े आतंकवादियों के दो मददगार। आरएसपुरा पुलिस ने दो कुख्यात अपराधियों को किया गिरफ्तार। और जम्मू में 9 नवंबर को खुलेगा सचिवालय। अब खबरें विस्तार से। एजियन सागर में शुक्रवार को जोरदार भूकंप आया। इन झटकों से तुर्की से ग्रीस तक की धरती कांप उठी। रिक्टर स्केल पर इसकी तीव्रता 7 मापी गई है। तुर्की में इमारतें गिरने से 12 लोगों की मौत हो गई। भूकंप के चलते घबराहट में लोग सड़कों पर निकल पड़े और इधर-उधर भागने लगे। इस्तांबुल और ग्रीक के समोस द्वीप में भी भूकंप के झटके महसूस किए गए। दोनों देशों में समुद्र में ऊंची लहरें उठने लगी और तुर्की में इजमिर शहर के कई इलाकों में पानी भर गया। तुर्की की सरकारी मीडिया ने आपदा और आपातकालीन प्रबंधन के अधिकारियों के हवाले से बताया कि 12 लोगों की मौत हो गई और 419 लोग घायल हो गए। अधिकारियों ने बताया कि कई जिलों में इमारतें गिरने और मलबे में लोगों के दबे होने की रिपोर्ट आ रही है। कई अन्य क्षेत्रों में भी संपत्तियों को आंशिक नुकसान की खबरें हैं। अधिकारियों ने बताया कि प्रभावित इलाकों में राहत और बचाव का कार्य जारी है। समोस द्वीप के दीवार गिरने से दो किशोरों की मौत हो गई। हंदवाड़ा पुलिस ने एक जॉइंट ऑपरेशन के तहत आतंकियों के दो मददगारों को गिरफ्तार कर बड़ी कामयाबी हासिल की है। सुरक्षा बलों ने भारी मात्रा में हथियार और गोला बारूद बरामद किए हैं। जानकारी के अनुसार हंदवाड़ा पुलिस को पुख्ता जानकारी मिली थी कि कुछ आतंकी इलाके में छिपे हुए हैं। इसके बाद हंदवाड़ा पुलिस और सीआरपीएफ की 21 आरआर व 92 बटालियन ने संयुक्त अभियान के तहत इलाके में जगह-जगह नाके लगाकर वाहनों और पैदल चलने वाले यात्रियों की चेकिंग करना शुरू कर दी। जांच के दौरान चिनार पार्क हंदवाड़ा में दो बाइक से जा रहे दो लोगों को सुरक्षा बलों को देखकर वो लोग भागने की कोशिश करने लगे, लेकिन भाग नहीं सके। शुरुआती जांच में गिरफ्तार लोगों की पहचान लियाकत अहमद और आकिब राशिद मीर के रूप में हुई है। दोनों ही कुपवाड़ा के रहने वाले हैं। पुलिस ने दो कुख्यात अपराधियों को गिरफ्तार कर उनके पास से एक रिवाल्वर, सात जिंदा कारतूस, एक तलवार और एक चाकू बरामद किया है। पकड़े गए आरोपितों की पहचान बाबर चौधरी निवासी चक मोमदियार आरएसपुरा और सौरभ सुदन निवासी इंदिरा नगर को मीरा साहिब आरएसपुरा के बीच सड़क से वीरवार देर रात पकड़ा गया था। यह अपराधी पुलिस की वर्दी पहनकर ट्रक ड्राइवरों से पैसे की मांग करते थे। इसी मामले की जानकारी मिल जाने से ये लोग वहां से भाग निकले थे। आरएसपुरा पुलिस द्वारा एक टीम का गठन कर इन दोनों को बीती रात दबोच लिया गया। पुलिस ने इस संबंध में मामला दर्ज कर आगे की कार्यवाही शुरू कर दी है। बाबर और सौरभ पर कई पुलिस थानों में हत्या के प्रयास, नारकोटिक्स और चोरी आदि की 15 एफआईआर दर्ज हैं।
श्रीनगर में शुक्रवार को सरकार का दरबार बंद हो गया। अब जम्मू में 9 नवंबर को दरबार सजेगा। 1872 में महाराजा गुलाब सिंह ने दरबार मूव की परंपरा शुरू की थी, जिसके तहत 6 महीने जम्मू और 6 महीने श्रीनगर में सचिवालय रहता है। सचिवालय तथा सप्ताह में 5 दिन वाले कार्यालय शुक्रवार को बंद हो गए। 6 दिन वाले कार्यालय शनिवार को बंद होंगे। 145 साल पुरानी इस परंपरा के तहत साल में दो बार रिकॉर्ड को लाने तथा ले जाने और कर्मचारियों को भत्ता के मुद्दे पर करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। इसे देखते हुए इस परंपरा को बंद करने की समय-समय पर मांग उठती रही है। साथ ही दोनों स्थानों पर सचिवालय स्थापित करने की मांग की जाती रही है, ताकि लोगों की समस्याओं का समाधान हो सके। जम्मू कश्मीर में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था लागू करने के लिए प्रदेश में जिला विकास परिषद चुनावों की तैयारियां शुरू हो गई हैं। इसी कड़ी में उधमपुर जिले के 17 ब्लाकों की 236 पंचायतों को 14 जिला विकास परिषद निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित कर परिसीमन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जम्मू कश्मीर मुख्य चुनाव अधिकारी ने पहली सूचना जारी करने के बाद निर्वाचन क्षेत्र की निर्धारित सीमाओं को लेकर आपत्तियां मांगी थी। उधमपुर जिले में 14 निर्वाचन क्षेत्र बनाने के बाद 18 अक्टूबर को जिला पंचायत चुनाव अधिकारी ने जिले के 17 ब्लॉकों में बनाए गए 14 जिला विकास परिषद निर्वाचन क्षेत्र की सूची जारी की। इस सूची में निर्वाचन क्षेत्र में शामिल पंचायतों और ब्लॉकों का विवरण दिया गया है। इसी सूची के साथ ही निर्धारित सीमा को लेकर आपत्तियां 23 अक्टूबर तक दर्ज कराने को कहा गया था।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and Sons, authorised stockist, ACC cement, 45 Transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
नवंबर माह की पहली तारीख से 15,000 भक्त वैष्णो माता के दर्शन कर सकेंगे। रियासी जिला प्रशासन और श्राइन बोर्ड ने ये फैसला लिया है। इसके अलावा जम्मू कश्मीर और अन्य राज्यों से आने वाले श्रद्धालुओं की संख्या से जुड़ी बाध्यता भी खत्म कर दी गई है। इस छूट से श्रद्धालुओं की संख्या में इजाफा होने के साथ कारोबारियों को भी राहत मिलेगी। ये छूट संबंधी आदेश प्रशासन की ओर से जारी कर दिया गया है। इससे पहले केवल 2000 लोगों को प्रतिदिन यात्रा करने की अनुमति दी गई थी। अनलॉक 5 तक इनकी संख्या 7000 हो गई थी। अब इनकी संख्या 15,000 तक कर दी गई है। त्योहारों का सीजन शुरू हो चुका है। कुछ ही दिनों बाद करवा चौथ पर्व है। इसके मद्देनजर कटरा में दुकानदार अपनी दुकानों को उन्होंने सजाना शुरू कर दिया है। मनियारी की दुकानों के साथ ही गिफ्ट आइटम, सुनार और मिठाइयों की दुकानें सज गई हैं। ग्राहकों को आकर्षित करने के लिए दुकानदार हर कीमत के गिफ्ट रखे हुए हैं ताकि ग्राहक अपनी मनपसंद की खरीदारी कर सके। अधिकांश दुकानदारों का कहना है कि कोरोना महामारी ने सब कुछ चौपट कर दिया, ग्राहक ना के बराबर हैं। वर्तमान में भी कटरा में अधिकांश व्यापारिक प्रतिष्ठान बंद पड़े हैं, जिसकी वजह वैष्णो देवी यात्रा में आई गिरावट है।
वैष्णो देवी यात्रा में लगातार कमी के चलते कस्बे में अधिकांश व्यापारिक प्रतिष्ठान वर्तमान में अभी भी बंद पड़े हुए हैं। हालांकि स्थानीय खरीदारी के लिए दुकानें खुली हैं, पर कुछ दुकानदारों ने उम्मीद जताई है कि जैसे जैसे त्यौहार नजदीक आएंगे, वैसे वैसे ग्राहक खरीदारी करेंगे, जिसका दुकानदार बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। करवा चौथ व दीपावली के त्यौहार को रोशन करने के लिए इस बार बाजार में मिट्टी के करवा व दीपों की भरमार है। रंग बिरंगे इन मिट्टी के करवों व दीपों की लड़ियों के साथ इन्हें सजाया जा रहा है, जिससे ये रेडीमेड उत्पादों की तुलना में अधिक आकर्षित भी दिख रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इन त्योहारों पर स्थानीय उत्पादों को खरीद करने की अपील का भी बाजार में साफ असर दिख रहा है और लोग काफी संख्या में मिट्टी के बने इन करवों व दीपों की खरीदारी कर रहे हैं। पुराने शहर की पुरानी मंडी इलाके में मिट्टी के करवों व दीपों का विशेष बाजार सजा हुआ है। शहर के साथ लगते गांव से काफी संख्या में कारीगरों ने यहां डेरा जमाया है। मंदिर चौक में बने पार्क में इन कारीगरों ने अपना डेरा जमाया हुआ है। कारीगर इसी पार्क में करवे व दीप तैयार कर रहे हैं और फिर उन्हें रंग व खूबसूरत लड़ियों के साथ सजाकर बिक्री के लिए रख रहे हैं। इंडो पाक इंटरनेशनल बॉर्डर से 1 किलोमीटर के गांव बड़ियाल ब्राह्मणा के लोगों ने प्रदर्शन कर सरकार से 20 साल पुराने बारिश से बह जाने वाले पुल का पुनर्निर्माण करने की मांग की है। लोगों ने बताया कि जब फायरिंग होती है तो जब ये लोग खेतों में काम कर रहे होते हैं तो इन्हें आने में 4 किलोमीटर लंबा सफ़र तय करना पड़ता है। बहुत बार ऐसी फायरिंग में लोगों की जानें भी चली गई हैं। उन्होंने बताया कि मौजूदा एमपी जुगल किशोर भी यहाँ पर दो बार निरीक्षण करने के लिए आए, लेकिन अभी तक उन्होंने भी पुल का कार्य शुरू नहीं करवाया। अब इन लोगों ने उपराज्यपाल मनोज सिन्हा से मांग की है कि इस पुल का निर्माण जल्द से जल्द करवाया जाए ताकि लोगों को राहत मिल सके।
कोई निं, असें जिमींदार लोक आं, ट्रैक्टर ले दे, लोन पर ले दे न, अस बहुत मजबूर आं, अस किस्तें तक निं देई सकै दे ऐ। अस 2-2, 4-4 किलो दुद्ध बेची बूचियै ते अपने बच्चें दा गुजारा करै दे आं। और सानूं गौरमैंट दी तरफा कोई बेनिफिट निं अज्ज तक मिलेआ ऐ। अस रिक्वेस्ट एह् करना चाह्न्ने आं कि साढ़ा जेह्ड़ा एह् पुल बनाया जा, दिक्खी लैओ तुं'दे सामनै अस एह् निक्कियां निक्कियां बल्लियां पाई दियां न, इ'यां अस लंघने आं एह्दे परा जि'यां कुत्ता मनकी लंघदा ना फड़ी फड़ियै, जे कोई बजुर्ग बिच ढेई पवै ते उसी कड्ढने दा बी।
पीडीडी विभाग के कैजुअल लेबर कर्मचारियों ने आज भी अपना प्रदर्शन जारी रखा और सरकार से मांग करते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर में मिनिमम वेजेस एक्ट को लागू किया जाए और पीडीडी विभाग के सभी कैजुअल लेबर को रेगुलराइज किया जाए।
उन्होंने सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि सरकार सभी कैजुअल लेबर की रेगुलराइजेशन के लिए जल्द ही कोई पॉलिसी बनाए, नहीं तो वह बड़ा आंदोलन करने पर मजबूर हो जाएंगे, जिसकी जिम्मेदार सरकार होगी।
कटवाते हैं, लेकिन फिर भी उनके बदले उनको कुछ नहीं मिलता। हम यही कहते हैं, इस टाइम भी ये लोग अपनी डिमांडों को लेके बैठे हैं। दिवाली आ रही है, दिवाली पर हम भी चाहते हैं, हमारे भी परिवार हैं, हमारे भी बच्चे हैं, वो खुशी से दिवाली मनाएं। लेकिन अगर हमारे मसले हल नहीं हुए तो दिवाली हमें यहाँ ही मनानी पड़ेगी, क्योंकि हमारे पास दिवाली मनाने के लिए पैसे नहीं है। तो हमारे बच्चे जो हैं बेचारे दर दर हो रहे हैं। तो वो ये बात कह रहे हैं कि पड़ोस के लोग जैसे किसी को गिफ्ट दे रहे हैं, कुछ दे रहे हैं, लेकिन हमारे बच्चे बार बार हमें यही पूछते हैं कि पापा, हम कब रेगुलर आप होंगे, कब आपके मसले हल होंगे। हम यही कहते हैं, बेटा, आज नहीं कल। तो हम मीडिया के माध्यम से दोबारा गवर्नर साहब को ये कहना चाहते हैं, इस बार दिवाली पे आप कोई अच्छा तोहफा दें, क्योंकि हमारे बच्चे भी जो दिवाली अपने घर में मना सकें।
PP News Line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त और आप देखते रहिए PP News Line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।